नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज देवघर एयरपोर्ट पर उतरेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को देवघर एयरपोर्ट पर लैंड करने वाले हैं। भाजपा सांसद सह गोड्डा लोकसभा क्षेत्र के प्रत्याशी डॉक्टर निशिकांत दुबे ने जानकारी दी है कि प्रधानमंत्री का विशेष विमान पूर्वाह्न ग्यारह बजे देवघर एयरपोर्ट पर लैंड करेगा। उसके बाद वह हेलीकॉप्टर से सीमावर्ती बिहार के जमुई जिला में लोकसभा चुनाव को लेकर जनसभा को संबोधित करने के लिए उड़ान भरेंगे। इस क्रम में उनका देवघर एयरपोर्ट पर स्वागत करने के लिए भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे, दुमका से भाजपा प्रत्याशी सीता सोरेन उपस्थित रहेंगे। सरदार पंडा गुलाब नंद ओझा, पंडा धर्मरक्षिणी सभा के अध्यक्ष सुरेश भारद्वाज और महामंत्री निर्मल झा मेंटू भी एयरपोर्ट पर स्वागत करेंगे। जमुई की जनसभा के बाद पुनः हेलीकॉप्टर से देवघर एयरपोर्ट लौटेंगे और अपराह्न डेढ़ बजे देवघर एयरपोर्ट से विशेष विमान से उड़ान भरेंगे। मुंबई दिल्ली की तर्ज पर रांची में भी होगी इंडिया की महारैली। मुंबई और दिल्ली में बड़ी रैलियों के बाद इंडिया गठबंधन के घटक दलों के नेताओं का अगला महाजुटान रांची में होगा। महारैली राज्य में इंडिया के लोकसभा चुनाव प्रचार अभियान का भी आगाज होगा। राज्य में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा महारैली की मेजबानी करेगा। महारैली की तिथि की जल्द घोषणा होगी। इसमें शामिल होने का न्योता इंडिया गठबंधन के सभी कदावर नेताओं को भेजा जाएगा। ज्ञात है कि मुंबई में शिवसेना और दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने महारैली की मेजबानी की थी। उक्त दोनों कार्यक्रम में झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन और पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने भी हिस्सा लिया था। रांची की रैली की तारीख तय करने के लिए झामुमो विधायक दल की बैठक पाँच अप्रैल को बुलाई गई है। इस दौरान लोकसभा चुनाव से जुड़े सभी बिंदुओं पर विमर्श होगा। झारखंड के 10 जिलों में आज से लू का अलर्ट। चैत माह में ही गर्मी झारखंड को झुलसाने लगी है। संताल के जिलों में पारा 40 डिग्री के पार पहुँच गया है, जबकि कोल्हान और पलामू इलाके में तापमान 40 पर पहुँचने को बेकरार है। इसी बीच मौसम विभाग ने अगले 4 से 6 अप्रैल के दौरान संताल, कोल्हान और उत्तरी छोटा नागपुर के 10 जिलों में लू का येलो अलर्ट जारी किया है। बुधवार को पाकुड़ का तापमान 40.7 डिग्री और गोड्डा का 40.5 डिग्री दर्ज किया गया। वहीं जमशेदपुर का उनचालीस पॉइंट आठ और मेदिनीनगर का उनचालीस पॉइंट चार डिग्री दर्ज किया गया। पिछले 24 घंटे के दौरान रांची का अधिकतम तापमान 2 डिग्री वृद्धि के साथ छत्तीस पॉइंट छह पर पहुँच गया है। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में मौसम पूरी तरह साफ है। इसके साथ ही पछुआ का रुख झारखंड की ओर है। तापमान सामान्य से अधिक है। इससे अगले दो से तीन दिनों के दौरान कड़ी धूप और गर्म हवा से तापमान में दो से तीन डिग्री और वृद्धि के आसार हैं।
ज्योति अग्रवाल हत्याकांड का मुख्य शूटर विशाल गिरफ्तार। जमशेदपुर के सोनारिया स्था हाईटेक निवासी ज्योति अग्रवाल की हत्या का मास्टरमाइंड विशाल कुमार को पुलिस ने बुधवार को चाईबासा से गिरफ्तार कर लिया है। उसकी निशानदेही पर हत्या में प्रयुक्त पिस्तौल भी बरामद किया गया। पुलिस ने विशाल के साथ उसके एक साथी को भी हिरासत में लिया है। विशाल बागुन हातू का रहने वाला है। वह पूर्व में सिद्धगोड़ा थाना में निजी चालक था। उसके बाद वह सीताराम डेरा थाना में निजी चालक का काम कर रहा था। जानकारी के अनुसार विशाल कुमार ने ही तीन लाख रुपए पिस्तौल खरीदने के लिए रवि अग्रवाल से लिया था। उसके बाद उसने रोहित कुमार दुबे और पंकज कुमार साहनी को ज्योति की हत्या की योजना में शामिल किया। पूछताछ में विशाल ने स्वीकार किया कि ज्योति अग्रवाल की हत्या में वह शामिल था। कैश पकड़ाने से व्यवसायी परेशान, जारी किया I card. लोकतंत्र का महापर्व शुरू हो गया है। चुनाव आचार संहिता लागू कर दी गई है। 25 मई को धनबाद लोकसभा चुनाव है, लिहाजा चेक पोस्ट व चौक चौराहों पर गहन जांच शुरू हो गई है। हर दिन चेक पोस्ट व चौक चौराहों पर जांच के दौरान भारी मात्रा में कैश पकड़े जाने से व्यवसायी वर्ग काफी परेशान है। बाजार समिति चैम्बर ने बुधवार को आपात बैठक कर कैश पकड़ाने के मामले पर चर्चा की। व्यवसायियों के कैश पकड़े जाने के मामले को लेकर वैकल्पिक व्यवस्था तैयार की गई है। बाजार समिति चैम्बर के सभी व्यवसायियों का फोटो के साथ I card भी बनाया गया। इसके अलावा फोर व्हीलर व टू व्हीलर गाड़ी पर लगाने के लिए चैम्बर का स्टिकर भी जारी किया गया। बाजार समिति चैम्बर अध्यक्ष जितेंद्र अग्रवाल ने बताया कि बाजार समिति में हर दिन लाखों का कारोबार होता है। बाजार समिति में रात नौ बजे तक व्यवसाय होता है। व्यवसायियों के पास कैश रहता है। दूसरे दिन व्यवसायी बैंक में कैश जमा करते हैं। Jharkhand के गोइलकेरा में तीन आईईडी को सुरक्षा बलों ने किया नष्ट। कोल्हान क्षेत्र में छिपकर रह रहे दुर्दांत नक्सली मिसिर बेसरा और उसके साथी विध्वंसक गतिविधियों को अंजाम देने की फिराक में है। प्रतिबंधित भाकपा माओवादी नक्सली संगठन का शीर्ष नेता मिसिर बेसरा अपने साथियों के साथ कोल्हान क्षेत्र में लगातार भ्रमण कर रहा है। इस दौरान लैंडमाइन भी बिछा रहा है ताकि सुरक्षा बलों को नुकसान बनाया जा सके। वहीं दूसरी तरफ पुलिस का एंटी नक्सल ऑपरेशन जारी है। इसी ऑपरेशन के तहत पुलिस ने कई विस्फोटक बरामद किए हैं, जिससे नक्सलियों के नापाक इरादों का खुलासा हुआ है। पुलिस मुख्यालय ने एक प्रेस विज्ञप्ति पर जारी कर कहा है कि चाईबासा पुलिस और अन्य सुरक्षा बलों ने मिलकर नक्सली विरोधी अभियान चलाया, जिसमें कम से कम तीन आईईडी बरामद हुए हैं। Jharkhand पुलिस ने दो जिलों से जब्त किए 36 लाख रुपए। Jharkhand में लोकसभा चुनाव में धन बल का इस्तेमाल रोकने की पहल जारी है। इसी अभियान के तहत पुलिस ने दो जिलों से छत्तीस लाख छप्पन हजार नौ सौ रुपये जब्त किए हैं। तीस लाख इक्यानवे हजार नौ सौ रुपये गिरिडीह जिले से बरामद हुए, जबकि पाँच लाख पैंसठ हजार रुपये लातेहार जिला से बरामद हुआ है। गिरिडीह जिला में अवैध नकद के परिवहन की रोकथाम के लिए बनाई गई टीम ने बुधवार को बड़ी कार्रवाई की है। इसके तहत निमिया घाट और धनवार थाना क्षेत्र से एफएसटी टीम ने अलग अलग वाहनों से तीस लाख इक्यानवे हजार नौ सौ रुपये नकद जब्त किए हैं।
लोकसभा चुनाव बहिष्कार बैनर के साथ माओवादी समर्थक गिरफ्तार। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले चुनाव बहिष्कार के बैनर के साथ झारखंड के पलामू जिले की पुलिस ने एक माओवादी समर्थक को गिरफ्तार किया है। छतरपुर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी नौशाद आलम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुधवार को यह जानकारी दी है। पलामू जिले के पिपरा थाना क्षेत्र से माओवादी समर्थक के पास से एक बैनर मिला है, जिसे पुलिस ने जब्त कर लिया है। गिरफ्तार माओवादी समर्थक को जेल भेज दिया गया। छतरपुर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी नौशाद आलम ने बताया कि पलामू के एसपी रिश्मा रमेशन एवं विशेष शाखा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर यह कार्रवाई की गई। रांची की यातायात व्यवस्था पर हाई कोर्ट नाराज। हाई कोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय व जस्टिस दीपक रोशन की खंडपीठ में रांची की यातायात व्यवस्था को सुगम बनाने की मांग को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने कई बार निर्देश देने के बाद भी स्थिति में सुधार नहीं होने पर नाराजगी जताई है। खंडपीठ ने ट्रैफिक एसपी सुमित कुमार अग्रवाल से कहा है कि इसके लिए सिर्फ निर्देश और कागज पर ही कार्रवाई नहीं हो, रांची में सुगम यातायात व्यवस्था सुनिश्चित की जानी चाहिए। अदालत ने कहा है कि अगली तिथि को वह अदालत को बताए कि रांची की यातायात व्यवस्था में सुधार के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं और इसका क्या असर दिखा, किन-किन इलाकों में यातायात सुगम हो गया है, किन-किन इलाकों में सड़क से अतिक्रमण हटा दिया गया है। अदालत ने मेन रोड, लालपुर चौक, किशोरी यादव चौक पर यातायात व्यवस्था विशेष ध्यान रखा जाए, क्योंकि इस क्षेत्र में लगातार जाम की स्थिति बन रही है। खुले में अब नहीं बिकेगा मटन चिकन। झारखंड हाईकोर्ट के जस्टिस एस एन प्रसाद व जस्टिस ए के राय की खंडपीठ में खुले में मांस की बिक्री और प्रदर्शन करने के खिलाफ दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने राजधानी सहित सभी जिलों के एसपी से खुले में मांस की बिक्री को लेकर की गई कार्रवाई की जानकारी मांगी है। अदालत ने सभी से पूछा है कि अवैध रूप से संचालित और बिना नियमों का पालन कर मांस की बिक्री करने वाले दुकानदारों के खिलाफ क्या कार्रवाई की गई है। मामले में अगली सुनवाई 23 अप्रैल को निर्धारित की गई। सुनवाई के दौरान अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि रांची में कई दुकानों पर अभी भी खुले में बकरा एवं मुर्गों का मांस बिक रहा है। अवैध रूप से संचालित मीट दुकानों पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। पलामू में नाबालिग छात्रा से सामूहिक दुष्कर्म, तीन गिरफ्तार। पलामू के नौडीहा थाना क्षेत्र के एक गांव में एक नाबालिग छात्रा के साथ सामूहिक दुष्कर्म किए जाने का मामला प्रकाश में आया है। थाना की पुलिस त्वरित कार्रवाई करते हुए तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर ली है। पीड़िता वर्ग चार की छात्रा बताई जाती है। इस मामले में पंचायत के निवासी सुरेंद्र ठाकुर के 24 वर्षीय बेटे मुकेश ठाकुर, लाखन सिंह का 22 वर्षीय बेटे सवेंद्र सिंह व बाबूलाल सिंह का 22 वर्षीय बेटे शिव कुमार सिंह को गिरफ्तार किया गया। ग्रामीण ने बताया कि इस गांव में बारात आई थी। बुधवार को तड़के करीब तीन बजे बारात के साथ आए कई लड़कों ने गांव की तीन लड़कियों को बंधक बनाकर दुष्कर्म का प्रयास करने लगे। इसी बीच बदमाशों के चंगुल से दो लड़की खुद को बचाकर भागने में सफल हो गए। बाद में इनके शोर मचाने के बाद मामले का खुलासा हुआ है।
कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद के पिता को ईडी ने किया तलब। Jharkhand में जमीन घोटाले को लेकर ईडी लगातार कार्रवाई कर रही है, लोगों से पूछताछ भी की जा रही है। इसी क्रम में पूर्व मंत्री योगेंद्र साव भी ईडी कार्यालय पहुंचे हुए हैं, उनसे जमीन घोटाला मामले में पूछताछ होनी है। बता दें कि योगेंद्र साव बड़कागांव के विधायक अंबा प्रसाद के पिता हैं। बड़कागांव विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस के विधायक अंबा प्रसाद से जुड़े सत्रह ठिकानों पर ईडी ने बीते 12 मार्च को छापेमारी की थी। मामला हजारीबाग में प्रतिबंधित किस्म की जमीन को अवैध तरीके से हड़पने की कोशिश मामले में मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित था। नौ से शुरू हो रहा हिंदुओं का नया साल, ग्यारह को सरहुल शोभा यात्रा। चैत से हिंदू नए साल का आगाज हो जाता है। नौ अप्रैल को नया साल शुरू हो जाएगा। इसके बाद आदिवासियों का भी नया साल इसी चैत माह से ही प्रारंभ होता है और फिर बंग समुदाय का भी नूतन पर्व। इस बार ईद का पर्व भी ग्यारह या बारह को मनाया जाएगा। वहीं ग्यारह अप्रैल को गणगौर पूजा भी मारवाड़ी समाज मनाएगा। हालांकि सोलह दिनों का यह उत्सव चल रहा है। ग्यारह को गणगौर पूजा के दिन ही प्रतिमाओं का विसर्जन होगा। ईसाई समुदाय का प्रभु का जन्म संदेश आठ अप्रैल को है। वहीं चौदह को पास्का का तीसरा रविवार है। अप्रैल हर धर्म समाज के लिए महत्वपूर्ण है। पारामेडिकल छात्रों ने एमबीबीएस हॉस्टल का ताला तोड़ा। छात्रावास नहीं मिलने से आक्रोशित पारामेडिकल छात्राओं ने बुधवार को Shaheed Nirmal Mahato medical college and hospital परिसर स्थित एमबीबीएस छात्रों के हॉस्टल का ताला तोड़कर कब्जा जमा लिया। पारामेडिकल छात्रों का आक्रोश देख वहां सुरक्षा में तैनात कर्मी भी भाग खड़े हुए। बुधवार की दोपहर पारामेडिकल के कई छात्र अपना सामान लेकर एमबीबीएस के हॉस्टल में आ धमके और जिसे जो कमरा मिला उसमें वहां अपना सामान रख दिया। इसकी सूचना मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर ज्योति रंजन प्रसाद को दी गई। प्राचार्य ने कुछ शिक्षकों को पारामेडिकल छात्रों से बातचीत करने के लिए भेजा, लेकिन छात्र नहीं माने। आक्रोशित पारामेडिकल छात्रों ने हॉस्टल परिसर में हंगामा करना शुरू कर दिया। हालांकि देर शाम अस्पताल प्रबंधन ने दबाव के बाद पारामेडिकल छात्रों से हॉस्टल खाली करा दिया। पीडीएस दुकान में अवैध शराब लाइसेंस रद्द करने का आदेश। बोकारो डीसी विजय जाधव, एसपी पूज्य प्रकाश व डीडीसी संदीप कुमार ने लोकसभा चुनाव को लेकर बुधवार को गोमिया प्रखंड के कई स्कूलों, मतदान केंद्रों का निरीक्षण किया। उन्होंने पीडीएस दुकानदारों का भी औचक निरीक्षण किया। इस दौरान डीसी व अन्य अधिकारियों गोमियों के कुरकनालो स्थित गायत्री आजीविका सखी मंडल की पीडीएस दुकान में पहुंचे और जांच पड़ताल की। दुकान में भारी मात्रा में अवैध शराब जब्त की गई। शराब देख डीसी भड़क गए। उन्होंने दुकान का लाइसेंस रद्द करने का आदेश दिया है। साथ ही उत्पाद विभाग के अधिकारियों को दुकान संचालन के खिलाफ कार्रवाई करने को कहा।
यूपी सिपाही भर्ती पेपर लीक का मास्टरमाइंड गिरफ्तार। एसटीएफ की मेरठ और नोएडा यूनिट ने यूपी सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर लीक कराने वाले एक मास्टरमाइंड राजीव नयन मिश्रा को मंगलवार को नोएडा से गिरफ्तार किया है। आरोपी रवि अत्री निवासी नोएडा ने अपने साथियों राजीव नयन मिश्रा निवासी प्रयागराज, हाल निवासी भोपाल, अभिषेक शुक्ला, डॉक्टर शुभम मंडल, शिवम गिरी और रोहित पांडे के साथ मिलकर टीसीआई कंपनी के अहमदाबाद स्थित वेयर हाउस से पेपर लीक कराया था। एसटीएफ इनमें से डॉक्टर शुभम मंडल, अभिषेक, शिवम और रोहित को गिरफ्तार कर चुकी है। एसटीएफ ने आरोपी राजीव नयन मिश्रा को मेरठ पुलिस के हवाले कर दिया है, जिसे कंकरखेड़ा थाना में रखा गया। वहां उससे गहन पूछताछ की गई है। आरोपी को पुलिस ने कोर्ट में पेश किया है, जहां से उसे जेल भेजा गया। धन्यवाद।